गाइस यहाँ देखिए एक दूसरे को हमारा लाइन क्रॉस ओवर कर रहा है और नीचे गिर रहा है। यहाँ देखिए जस्ट इसके ऊपर हमारा भाव यहाँ से नीचे गिर रहा है। अगेन देखिए हमारा लाइन यहाँ एक दूसरे को क्रॉस कर रहा है और ऊपर जा रहा है। यहाँ से हमारा भाव इसके सीधे पे, इसके सीधे पे ये ऊपर जा रहा है। यहाँ देखिए हमारा लाइन एक दूसरे को क्रॉस कर रहा है और नीचे गिर रहा है। इसके जस्ट सीधे पे हमारा भाव इस वाले रेंज से नीचे गिर रहा है। यहाँ देखिए हमारा लाइन एक दूसरे को क्रॉस कर रहा है और ऊपर जा रहा है। इसके जस्ट सीधे हमारा भाव इस वाले रेंज से ऊपर जा रहा है। यहाँ भी देखिए हमारा रेंज एक दूसरे को क्रॉस कर रहा है और ऊपर जा रहा है। इसके जस्ट सीधे से हमारा भाव जो यहाँ से ऊपर जा रहा है। तो इसका मतलब आप क्या समझ रहे हैं? इसका मतलब ये है कि हमारा भाव जो है, ये हमारा ये चार्ट जो है बिल्कुल इसको फॉलो कर रहा है। जिस हिसाब से ये चल रहा है उस हिसाब से हमारा प्राइस चल रहा है, ठीक है। और दिखा देता हूँ, देखिए हमारा लाइन जो है एक दूसरे को यहाँ क्रॉस ओवर कर रहा है और ऊपर जा रहा है। यहाँ से हमारा भाव जो है बिल्कुल ऊपर जा रहा है। ये देखिए यहाँ से क्रॉस कर रहा है और भाव हमारा ऊपर जा रहा है। यहाँ देखिए ऊपर जा रहा है। और देखिए ये एक दूसरे को क्रॉस कर रहा है, लाइन ऊपर जा रहा है। ये हमारा प्राइस जो है यहाँ से ऊपर जा रहा है। तो अब आपको समझ आ गया होगा कि कहीं ना कहीं हमारा प्राइस या हमारा चार्ट जो है इसको फॉलो कर रहा है, ठीक है। तो ये है क्या, इसी के बारे में आज हम समझने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और ये क्या चीज़ है इसको भी मैं आपको डिटेल पे बताता हूँ। तो पहले ये सारा चीज़ को मैं मिटा देता हूँ, क्या क्या चीज़ें मैंने अप्लाई किया था सारा कुछ मैं मिटा देता हूँ। देखिए हमारा चार्ट कुछ इस प्रकार का दिखता है। अगर हम कुछ भी इंडिकेटर या कुछ भी चीज़ें अप्लाई नहीं करते हैं तो मेरा भी चार्ट इसी प्रकार का दिखता है, अगर मैं कुछ भी चीज़ अप्लाई नहीं करता हूँ तो। ये टाटा स्टील का चार्ट है, वन आवर्स का टाइम फ्रेम है। आपको इंडिकेटर पे आना है और यहाँ आपको सर्च कर देना है M A C D, moving average convergence divergence. ये आ गया गाइस, इसी को मैं आपको समझा रहा था, बस यही है। आपको इसका सेटिंग पे ले चलता हूँ मैं। सेटिंग हमारा बाय डिफ़ॉल्ट रहेगा, यहाँ आपको कुछ भी चीज़ें चेंजेस नहीं करना है। अगर आपको कलर चेंज करना होगा तो कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं। ये सिग्नल स्मूथिंग जो रहेगा ये नाइन टाइम पीरियड का रहेगा। अगर आप अपना पोजीशन डिलीवरी पे लेना चाहते हैं या स्विंग ट्रेडिंग लेना चाहते हैं या पोजीशनल लेना चाहते हैं तो इसको आप 50 कर सकते हैं। बाकी अगर आप इंटरडे और option trading करना चाहते हैं तो ये नाइन रहेगा, या आप इसको फाइव भी कर सकते हैं, क्योंकि हम जो है मूविंग एवरेज जो है सिंपल मूविंग एवरेज नाइन और फाइव अप्लाई करते हैं। अब आपको ये चीज़ें समझ नहीं आ रहा होगा तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए रहें, आपको उससे रिलेटेड वीडियोस मिल जाएगा, क्योंकि मैं बना चुका हूँ। और अगर आप लाइन से वीडियोस को देखेंगे तो आप ये भी वीडियो देख लेंगे मूविंग एवरेज का, ठीक है। तो मैं अभी इसको ओके करता हूँ। स्टाइल पे कुछ भी नहीं है, यहाँ कलर होता है चेंजेस करने का, तो अगर आपको कलर चेंजेस करने का होगा तो कर सकते हैं, बाकी ये इनफ है, ठीक है। तो चलिए अब हम समझते हैं इसको कि कैसे कैसे कहाँ कहाँ अपने पोजीशन बनाना होता है और क्या क्या चीज़ों को हम क्या क्या बोलते हैं।
तो गाइस देखिए, ये ब्लू लाइन जो होता है ये होता है हमारा MACD line, और ये जो ऑरेंज लाइन होता है ये होता है हमारा सिग्नल लाइन। ये दोनों एक दूसरे को क्रॉस ओवर जहाँ करता है वहाँ हम अपने बाइंग और सेलिंग का पोजीशन बनाते हैं। ये जो बीच में हमारा एक लाइन है इस टाइप का, इसको बोलते हैं हम अपना जीरो लाइन। जीरो लाइन के अपर साइड को हम बोलते हैं पॉजिटिव हिस्टोग्राम, और ये जीरो साइड के नीचे वाले रेंज को बोलते हैं हम नेगेटिव हिस्टोग्राम। बस इतना ही आप जान लीजिए, ठीक है। मैंने क्या क्या कहा, ये ब्लू वाले लाइन को बोलते हैं हम MACD line, ये ऑरेंज लाइन को बोलते हैं हम सिग्नल लाइन, और ये बीच वाले लाइन को बोलते हैं हम जीरो लाइन। अगर हमारा भाव जीरो लाइन के ऊपर रहेगा तो हम बोलेंगे पॉजिटिव हिस्टोग्राम, अगर हमारा भाव जीरो लाइन के नीचे रहेगा तो हम बोलेंगे निगेटिव हिस्टोग्राम। बस और कुछ नहीं है यहाँ जानने लायक, ठीक है। अब मैं इसमें काम कैसे करते हैं ये मैं आपको बताता हूँ। तो आपको पता चल ही गया होगा कि जहाँ जहाँ हमारा भाव जो है क्रॉस ओवर करेगा वहाँ वहाँ हम अपना बाइंग और सेलिंग का पोजीशन बनाएंगे। इसमें आपको सिर्फ एक चीज़ ध्यान रखना है, इस टाइप से छोटे वाले आपको क्रॉस ओवर में अपना पोजीशन नहीं बनाना है। अगर हमारा भाव जो है ज़्यादा टाइम तक नीचे वाले रेंज पे रहा और क्रॉस ओवर कर रहा है तब आपको पोजीशन बनाना है। अगर हमारा भाव जो है ज़्यादा टाइम तक पॉजिटिव हिस्टोग्राम पे रहा और पलट रहा हो तो आपको यहाँ क्या करना है, सेलिंग का पोजीशन बनाना है। जैसे ये हमारा भाव जो है काफ़ी टाइम तक इस वाले रेंज पे रहा और यहाँ से पलट रहा है हमारा भाव, तो हम क्या करेंगे, बाइंग का पोजीशन बनाएंगे। देखिए जस्ट ऊपर यहाँ से हमारा भाव जो है ऊपर जा रहा है। और इंटरडे और ऑप्शन के लिए इतना बड़ा पॉइंट जो है सफिशिएंट पॉइंट है, इतने में आप आराम से अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, वो भी सफिशिएंट प्रॉफिट बुक कर सकते हैं अगर आप इंटरडे option trading करते हैं तो। और बेसिकली ये जो चीज़ है इंटरडे और ऑप्शन के लिए बेस्ट वर्क करता है। बाकी आप स्विंग ट्रेडिंग के लिए करेंगे तो उसके लिए आपको जो सेटिंग है उसको चेंज करना पड़ेगा। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, ये जो हमारा सेटिंग है उसको आपको चेंज करने पड़ेगा, सिग्नल स्मूथिंग को, ठीक है। अगर आपको यहाँ स्विंग ट्रेडिंग या पोजिशनल ट्रेडिंग करना होगा तो आपको इसको 50 और 100 रखना पड़ेगा। बाकी अगर आपको इंटरडे और option trading करना होगा तो ये 9 और 5 कर सकते हैं, ठीक है। चलिए थोड़ा सा इसमें फिर प्रैक्टिस करते हैं। देखिए हमारा भाव इस वाले रेंज को क्रॉस ओवर कर रहा है और ऊपर जा रहा है, और यहाँ से हमारा भाव जो है देखिए बिल्कुल सीधे पे अपर जा रहा है। तो हम क्या करते हैं, अपना बाइंग का पोजीशन बनाते हैं। आपको समझ आ गया, इस टाइप के छोटे छोटे आपको क्रॉस ओवर में पोजीशन नहीं बनाना है। अगर हमारा भाव ज़्यादा टाइम तक नीचे पे रहा तो आपको पोजीशन बनाना है, या तो हमारा भाव जो है ज़्यादा टाइम तक ऊपर पे रहा तो आपको अपना सेलिंग और बाइंग का पोजीशन बनाना है। बस इसी चीज़ पे आपको ध्यान देना है, बाकी कुछ नहीं है, बहुत इजी है। इसमें आपको थोड़ा सा प्रैक्टिस करना पड़ेगा। तो मैं थोड़ा सा और आपको प्रैक्टिस करा देता हूँ तो आपको और चीज़ें क्लियर समझ आ जाएगा।
देखिए जैसे कि हमारा भाव जो है ज़्यादा टाइम तक नीचे पे रहा और यहाँ से क्रॉस ओवर दे रहा है और ऊपर जा रहा है, तो हमको यहाँ तुरंत अपना बाइंग का पोजीशन बना देना है। देखिए बिल्कुल इसके सीधे पे, और ये आपका प्रॉफिट है। और जैसे कि मैंने आपको बताया था इतना प्रॉफिट सफिशियंट है, आपको इजीली इतने में आपका टारगेट मिल जाएगा। देखिए ये हमारा भाव यहाँ क्रॉस ओवर दे रहा है, ज़्यादा टाइम तक नीचे पे रहा और यहाँ से ऊपर जा रहा है, ये बिल्कुल इसके सीधे पे, इतना हमारा प्रॉफिट है। और देखते हैं, ये देखिए हमारा भाव जो है यहाँ ज़्यादा टाइम तक ऊपर पे रहा और नीचे गिर रहा है। ये देखिए यहाँ से हमारा भाव जो है नीचे गिरा है, इतना प्रॉफिट सफिशिएंट है इंटरडे और ऑप्शन के लिए, ठीक है। और देख लेते हैं, ये देखिए बिल्कुल यहाँ क्रॉस ओवर कर रहा है भाव और नीचे गिर रहा है, क्रॉस ओवर कर रहा है और नीचे गिर रहा है, तो आप यहाँ क्या करते हैं, सेलिंग का पोजीशन बनाते हैं, गुड। और देखिए ये सबको आपको अवॉइड करना है, ये सबको अवॉइड करना है, इसमें बिल्कुल भी आपको ट्रेड नहीं करना है। छोटा जहाँ क्रॉस ओवर दे रहा है वहाँ आपको बिल्कुल भी ट्रेड नहीं करना है। इस टाइप से बड़े क्रॉस ओवर पे आपको पोजीशन बनाना है। जैसे कि देखिए यहाँ से हमारा भाव जो है नीचे गिर रहा है, इसके जस्ट सीधे पे ये इतना नीचे गिरा है, ठीक है। तो आप यहाँ क्या करते हैं, सेलिंग का अपना पोजीशन बना देते हैं। हाँ, अब बात आती है आपको स्टॉप लॉस कहाँ लगाना है, तो बिल्कुल इसके ऊपर पे आप अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर लगा सकते हैं, बिल्कुल इसके थोड़े से ऊपर पे अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर लगा सकते हैं। टारगेट आप अपने स्टॉप लॉस के हिसाब से आपको टारगेट बुक कर लेना है। वन रेशो टू का ये आपको प्रॉफिट देगा, ज़्यादा लालच करोगे फंसोगे, आपको वन रेशो टू का ही यहाँ प्रॉफिट बुक करना है, ओके। देखिए अगेन हमारा भाव जो है यहाँ क्रॉस ओवर दे रहा है, यहाँ पे क्रॉस ओवर दे रहा है और यहाँ से हमारा भाव जो है अपर जा रहा है, बिल्कुल इसके सीधे पे। तो अगर आप अपने स्टॉप लॉस ट्रेल करेंगे तो कभी कभार आपको जैकपॉट भी लग सकता है इस टाइप से, और आपको नहीं आता स्टॉप लॉस कैसे ट्रेल किया जाता है तो उसका वीडियोस मैं बना चुका हूँ, जा करके आप वीडियो देखिए, क्लियर आपको सारा कुछ समझ आ जाएगा। तो आपको ध्यान क्या रखना है, इस टाइप से छोटे क्रॉस ओवर पे आपको ट्रेडिंग नहीं करना है, हमको बड़े क्रॉस ओवर पे अपना पोजीशन बनाना है। जैसे इस टाइप के बड़े क्रॉस ओवर पे आपको पोजीशन बनाना है। और एक चीज़ और ध्यान रखना है, पॉजिटिव हिस्टोग्राम पे आपको दो तीन बार क्रॉस ओवर मिल सकता है, तो आपको बार बार ट्रेडिंग नहीं करना है। हमारा भाव इस वाले रेंज पे है तो आप यहाँ एक बार ट्रेडिंग कर लो, उसके बाद बिल्कुल इधर आने का वेट करो प्राइस का, ठीक है। इधर क्रॉस ओवर देगा तो आपको पोजीशन बनाना है बाई का, और यहाँ आप अपना सेलिंग का पोजीशन बनाओगे। एक ही रेंज पे, जैसे ये हमारा एक रेंज है, यहाँ हमारा क्रॉस ओवर दे दिया, यहाँ आप सेलिंग का पोजीशन बना लिए, आपको प्रॉफिट मिल गया। इसी रेंज पे फिर हमारा भाव यहाँ कहीं क्रॉस ओवर दे रहा है तो आपको बिल्कुल भी यहाँ पोजीशन नहीं बनाना है, बिल्कुल नहीं बनाना है, ठीक है। और बताता हूँ और समझिए, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट चीज़ है।
जैसे ये हमारा भाव जो है यहाँ क्रॉस ओवर दे दिया, ठीक है, आप क्या किया, यहाँ सेलिंग का पोजीशन बनाया। अगेन हमारा भाव जो है इस वाले रेंज पे क्रॉस ओवर दे रहा है, तो बिल्कुल आपको यहाँ पोजीशन नहीं बनाना है। एक बार आपको पॉजिटिव हिस्टोग्राम पे अपना पोजीशन बनाना है, एक बार आपको निगेटिव हिस्टोग्राम पे पोजीशन बनाना है। बार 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 क्रॉस ओवर मिल रहा है तो आपको पोजीशन नहीं बनाना है, नहीं तो फंस जाओगे। क्योंकि इस चीज़ में मैंने प्रैक्टिस किया हुआ है और आप भी इस चीज़ में प्रैक्टिस करोगे तो आपको समझ आ जाएगा कि ये बंदा सही बोल रहा था। तो प्रैक्टिस आपको करना पड़ेगा, बिना प्रैक्टिस के आप इसमें प्रॉफिटेबल नहीं बन सकते। और इसका जो एक्यूरेसी आता है वो सिक्सटी टू एट्टी फाइव परसेंट का आता है, यानी कि आप दस ट्रेड लोगे उसमें से आप आठ बार सही हो सकते हो, लेकिन प्रैक्टिस करोगे तो, और प्रैक्टिस नहीं करोगे तो फिर इसमें आप प्रॉफिट नहीं बना पाओगे। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट स्ट्रैटेजी है स्टॉक मार्केट के लिए और इंट्राडे और ऑप्शन के लिए, तो इसको आपको सीखना ही चाहिए। मैं आपको रिकमेंड करूंगा सीखो, ठीक है। इसमें जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा आप जो है इसमें मास्टर बनते जाओगे। और मैं आपको धीरे-धीरे ये भी बताऊंगा कि इसमें कैसे हंड्रेड परसेंट का एक्यूरेसी लाना है। फिलहाल आप इसको सीख जाइए। तो ये आप समझिए, इधर समझिए, अगर हमारा भाव इस वाले रेंज पे क्रॉस ओवर दे रहा है तो आपको पोजीशन बनाना है। अगेन हमारा भाव इस वाले रेंज पे क्रॉस ओवर दे रहा है तो पोजीशन बनाना है। इस टाइप से हमारा मार्केट चलता है, तो इसी टाइप से आपको पोजीशन बनाते जाना है। बीच में और क्रॉस ओवर दे दिया तो आपको पोजीशन नहीं बनाना है। इस टाइप से बीच में क्रॉस ओवर दे दिया तो पोजीशन नहीं बनाना है, अवॉइड करना है। बस यही चीज़ को आपको ध्यान रखना है, फिर आप यहाँ से प्रॉफिट गेन कर सकते हैं, ठीक है। कुछ भी क्वेरीज रहेगा तो आप कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर सकते हैं, मैं सारा कुछ आपको बताने का कोशिश करूंगा। तो होप करता हूं गाइस आपको ये चीज़ समझ आ गया होगा। समझ आ गया तो आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और हम इसी टाइप से रिलेटेड वीडियोस बनाते रहते हैं, तो सीखिए, सीखते रहिए। तो चलिए गाइस मैं ये टॉपिक क्लोज करता हूँ। होप करता हूँ आपको चीज़ें समझ आ गया होगा। डाउट रहेगा तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपके डाउट को क्लियर करने का कोशिश करूँगा। तो बाय गाइस, मैं टॉपिक क्लोज करता हूँ।